बच्चों, आज हम पढ़ेंगे ऐसी क्रॉप वैरायटीज़ जो हाइब्रिडाइजेशन और सिलेक्शन के थ्रू ब्रीड करी गई है और ये disease resistant to fungi, bacteria और वायरल डिजीज़ दिखाती है। ये जो है टेबल 9.1 क्लास 12 की बुक से है। Crop variety and resistance to disease. पहला है वीट, इसकी Himgiri variety leaf and stripe rust और हिलबंट के लिए रेसिस्टेंट है। ब्रासिका की Pusa Swarnim variety white rust के लिए रेसिस्टेंट है। कॉलीफ्लावर की पूसा सुब्रा और Pusa snowball K one variety black rot and curl blight black rot के लिए रेसिस्टेंट है। काउपी की Pusa Komal variety bacterial blight के लिए रेसिस्टेंट है। चिली की Pusa Sadabahar chilli mosaic virus, tobacco mosaic virus and leaf curl के लिए रेसिस्टेंट है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इस टेबल को याद करने के लिए बच्चों मैंने एक ट्रिक बनाई है जिससे आपको थोड़ा सा आसान हो जाएगा। ये एक छोटी सी कहानी के फॉर्म में है, कहानी इनकम्प्लीट है। ये तीन बच्चों की कहानी है जो हिमालय के पास रहते हैं। हिमालय आपको याद दिलाएगा हिमगिरी की। उनके नाम थे करण, उषा और जेसिका। इसमें करण और उषा भाई बहन है, जेसिका उनकी दोस्त है। करण आपको याद दिलाएगा करण राय की, उषा आपको याद दिलाएगा पूसा की, जेसिका आपको याद दिलाएगा ब्रासिका की। इस टेबल को आप देखिए, ज़्यादातर वैरायटी के नाम एक हिमगिरी को छोड़ के सब पूसा से स्टार्ट हुए हैं, तो आपको ये याद दिला देगा कि पूसा जो है वो वैरायटी के कई सारों के नाम के स्टार्टिंग है। ये बच्चे और उनके फैमिली वाले वीट, राई और चिली उगाते थे। अभी जो राई जब उगती है इसमें पीले रंग के फूल लगते हैं, जब फुल ब्लूम पे होती है, तो ये आपको गोल्ड वर्ड जो है आपको पूसा स्वर्णिम की याद दिलाएगा। पूसा स्वर्णिम जो है ब्रासिका की वैरायटी है जो वाइट रस्ट के लिए रेसिस्टेंट है। ये जो लड़की उषा थी इसको बार-बार मोबाइल से जेसिका को कॉल करने की आदत थी। ये जो कॉलिंग वर्ड है ये आपको कॉलीफ्लावर की याद दिलाएगा। अच्छा, ये जो बच्चे थे तीनों के तीनों, इनको रस्क और बंस जो गेहूं से बनता है वो खाना बहुत पसंद था। रस्क आपको याद दिलाएगा लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट की और बंस आपको याद दिलाएगा हिल बंट की। ये जो है वीट की हिमगिरी वैरायटी इनसे रेसिस्टेंट है।
जो राई है वो ब्लैक कलर की भी होती है। इसकी जो पूसा स्वर्णिम है ये वाइट रस्ट के लिए रेजिस्टेंट है। तो आपको याद रखना कि जो ऑपोजिट कलर है वो होगा ब्लैक वाइट रस्ट। कॉलीफ्लावर जो है आप जानते हैं गोभी वाइट रंग की होती है। इसकी दो वैरायटी पूसा शुभ्रा और पूसा स्नोबॉल के वन। शुभ्रा जो है संस्कृत का शब्द है, ये वाइट क्ले है और स्नो आप जानते हैं वाइट, तो आप पहचान लेंगे कि वाइट वाइट दोनों मिलते जुलते हैं। ये जो है रेसिस्टेंट है black rot and curl blight black rot. तो आप याद करोगे कि ब्लैक रंग की राई वाइट रस्ट से रेसिस्टेंट है और वाइट कलर का कॉलीफ्लावर ब्लैक रॉट से और कर्ल ब्लाइट ब्लैक रॉट से रेसिस्टेंट है। इन बच्चों के पास एक गाय थी जिसका नाम कोमल था। वो कोमल ऐसे यहाँ वहाँ दौड़ती थी जैसे कि वो बहुत हल्की हो। तो ये जो काव शब्द है आपको काउपी की याद दिलाएगा, काउपी लोबिया होती है। कोमल आपको पूसा कोमल की याद दिलाएगा, लाइट आपको बैक्टीरियल ब्लाइट की याद दिलाएगा। अच्छा, ये जो ये मिर्ची उगाते थे इसको घर से थोड़ा दूर उगाते थे और उस बात से ये मिर्ची जो है थोड़ा नाराज़ रहती थी। ये जो जहाँ उगाते थे उसके अगल-बगल तंबाकू भी उगाते थे। तो ये जो सदा बहार है इसको ब्रेक करेंगे आप तो ये सदा बाहर होगा, मतलब थोड़ा सा दूर। तो ये आपको याद दिलाएगा पूसा सदाबहार। चिली की पूसा सदाबहार आपको पता है कि tobacco mosaic virus, chilli mosaic virus और लीफ कर्ल से रेसिस्टेंट है। एक दिन ये चिली जो है टोबैको मौसी के बगल में कर्ल हुई, मतलब उसके गले लग के बहुत सारा रोई। तो ये आपको याद दिला देगा किस किस से रेसिस्टेंट है। अब कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स है, इनमें से कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। लीफ रस्ट पक्सीनिया ट्रिटिसिना से होता है। स्ट्राइप रस्ट पक्सीनिया स्ट्राइफॉर्मिस से होता है। हिल बंट टिलेशिया ट्रिटिकाई से होता है। स्ट्राइप रस्ट कुछ इस तरह से इन्फेक्ट करता है कि स्ट्राइप्स बन जाती हैं उसकी पत्ती में। बैक्टीरियल ब्लाइट ऑफ काउपी ये जो है जेंथोमोनास एक्सोनोपोडिस से होता है। वाइट रस्ट जो है एल्बुगो कैंडिडा से होता है, ये बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है। Black rot of crucifers Xanthomonas campestris से होता है, ये भी कई बार आया क्वेश्चन है। लीफ कर्ल ऑफ चिली ये वायरल से है, ये डीएनए वायरस है। Thanks for watching बच्चों।